मैंने यहाँ एक बाउल ले लिया है जिसमें मैं एक चम्मच चीनी डालूंगी। चीनी आप पिसी हुई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ अभी मैं डालूंगी Baking Powder, जो कि छोटे चम्मच से आधा चम्मच है। Baking Soda जो है वो एक चौथाई चम्मच मैंने यहाँ ले लिया है। और इसी के साथ हम मिला लेंगे नमक, जो आप अपने स्वादानुसार ले लीजिए। एक चौथाई कप मैंने यहाँ दही भी ले लिया है। दही ये मैंने घर का जमाया है तो फ्रेश ही है। और दो बड़े चम्मच इसमें मैंने तेल भी मिला लिया है। तेल अपने घर का आप कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी हमें इन्हें अच्छे से फेंट लेना है जब तक कि इन पे झाग नहीं आ जाता। फ्रॉथे मिक्सचर अभी यहाँ तैयार हो गया है। अभी हम pizza का बेस तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने परात में दो कप मैदा ले लिया है। मैदा मैंने पहले से ही छाना हुआ यहाँ इस्तेमाल किया है। इस रेसिपी में लगने वाले इंग्रेडिएंट्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए। परात में जो हमने मैदा लिया है उसे हम बीच में से थोड़ी सी जगह बना लेंगे, यानी कि वेल जैसा शेप दे देंगे। अब उसमें हम बाउल में जो दही के साथ बाकी सब चीज़ें डाल के हमने जो झाग वाला मिश्रण बनाया है वो इसमें मैदे के साथ अच्छे से हम मिला लेंगे। अभी हम जैसे आटा गूँथते हैं उसी तरीके से हम यहाँ उसका आटा गूँथना शुरू करेंगे। दही को हम मैदे के साथ अच्छे से मिला लेंगे। आटा यहाँ ना ज़्यादा सख्त हो ना ज़्यादा नरम हो, जैसे हम रोटियों के लिए आटा गूँथते हैं उसी तरीके से हमें यहाँ आटा गूँथना है। ज़रूरत हो तो आप थोड़ा सा पानी इसमें मिला लीजिएगा। मेरा भी यहाँ आटे का सॉफ्ट डो बनके तैयार हो गया है। इस डो को अभी हम बाउल में शिफ्ट कर लेते हैं। इसमें हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि जो डो है वो सूखे नहीं, और इसे एक बार फिर से थोड़ा सा गूँथ लेते हैं और अगले तीस मिनट तक इस डो को रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। आधे घंटे बाद इसका सॉफ्ट डो बनके एकदम तैयार हो गया है। इस डो को अभी हम दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। उसमें से एक डो लेके हल्का सा मैदा डस्ट करके हम जैसे रोटी बनाते हैं उसी टाइप से हम गोल वाली रोटी बना लेंगे। इसी तरीके से tawa pizza का ये बेस बनके तैयार हो जाता है। इसे हमें एकदम परफेक्ट गोल ही बनाना है। अभी इस pizza बेस को मैंने तवे पे ट्रांसफ़र कर लिया है और इसके कॉर्नर जो है वो मैं हल्के से दबाते हुए थोड़ा सा मोटा रख रही हूँ ताकि हम इस पे जो चीज़ डालेंगे वो मेल्ट होके बाहर ना निकले। अभी हम एक फोर्क की सहायता से इनमें छेद कर लेंगे। अगर हम इसे छेद नहीं करेंगे तो ये फूल सकता है, इसलिए आप ध्यान रखें अच्छे से पूरे बेस में छेद कर लें।
अभी हमारा pizza बेस परफेक्टली रेडी हो गया है। अभी सबसे पहले हम इसमें लगाएंगे pizza पास्ता सॉस। वो आप अपनी पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा भी थोड़ा सा लगा सकते हैं। अभी हम सब्जियों की टॉपिंग डालना शुरू करेंगे, जिसके लिए मैंने slice capsicum, onion, tomatoes, black olives और कुछ कॉर्न के दाने मैंने यहाँ इस्तेमाल किए हैं। आप अपने पसंद के हिसाब से और भी कोई डालना चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। टॉपिंग्स में यूज़ करेंगे बच्चों का सबसे फेवरेट चीज़, मोज़रेला चीज़ और चेडर चीज़ का मैंने यहाँ इस्तेमाल किया है। चीज़ आप भर भर के ही डालिए तो बच्चों को खाने में भी मज़ा आ जाएगा। मोज़रेला चीज़ घर में कैसे बनाना है उसकी लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूँगी, आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और सबसे आखिरी में मैंने ऊपर कुछ ऑलिव्स लगा लिए हैं। अब फाइनली इस तवे को हम गैस पे रख देंगे ताकि ये पक जाए और थोड़ी देर के लिए हम लीड भी लगा लेंगे ताकि हीट जल्दी से तैयार हो जाए और चीज़ मेल्ट होना शुरू हो जाए। pizza पकने में मिनिमम छः से सात मिनट का टाइम ले लेगा। अब गैस का फ्लेम लो करके ही इसे पकाइए ताकि ये आराम से पक जाए, चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो जाए। अगर आप हाई फ्लेम में pizza कुक करोगे तो इसका जो बेस है वो जल भी सकता है। बस बीच-बीच में आप इसे कॉर्नर से थोड़ा सा चेक करते रहिए ताकि pizza पकने पर आपको पता चल सके। अभी हमारा घर में बनाया हुआ तवा veg pizza तैयार हो गया है। अभी हम इसे सर्व कर लेंगे। सर्व करने के पहले हम इसे कट करके फिर सर्व करेंगे।